अस्सलाम वालेकुम dear students, food and drug chemistry की प्लेलिस्ट हम लोगों ने स्टार्ट की हुई है और इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग Butter Analysis के बारे में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। वीडियो के कंटेंट्स देख लेते हैं। इस वीडियो लेक्चर में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे introduction to butter analysis, then composition of butter. उसके बाद हम लोग देखेंगे कि हमारे बटर की कंपोजिशन के ऊपर कौन-कौन से फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं और लास्ट पे हम लोग एक ही जो टेस्ट है Butter Analysis का डिटेल में पढ़ेंगे, वो है Fat Content Test। Butter के अंदर से फैट के अमाउंट को टेस्ट करने के लिए हम लोग कौन सा एनालिसिस करते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये वाली वीडियो बहुत शॉर्ट सी होगी और जिन स्टूडेंट्स ने मुझसे पास्ट पेपर्स मांगे हैं उनको मैं अपनी कम्युनिटी सेक्शन में पास्ट पेपर्स प्रोवाइड कर दूंगी। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे इंट्रोडक्शन टू Butter Analysis कि Butter Analysis होती क्या चीज़ है। It is the process of determining the composition of butter including its fat content, moisture content, salt content and other minor components. Students, आपको पता है कि बटर क्या चीज़ होता है। बटर हमारे पास मक्खन को हम कहते हैं जो कि हम लोग मिल्क से ऑब्टेन करते हैं। अब Butter Analysis ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम लोग अपने बटर की कंपोजिशन के बारे में किसी भी चीज़ का पता कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, हम लोग इस चीज़ को एनालाइज करें कि हमारे बटर में फ़ैट कितने परसेंट प्रेजेंट है, हम लोग इस चीज़ को एनालाइज करें कि हमारे बटर में मॉइस्चर कितना है, हमारे बटर में साल्ट कितना है, या फिर कोई और माइनर कंपोनेंट जिसको हम लोग डिटरमाइन करना चाहते हैं, तो हम उसके लिए डिफरेंट टाइप के Butter Analysis करते हैं। स्टूडेंट्स, इससे पहले हम लोग ने Milk Analysis के बारे में पढ़ा था। ये और वो बिल्कुल सिमिलर वीडियोज़ ही हैं, बस थोड़ा बहुत डिफरेंस है इनके अंदर। तो अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आपने उसको पहले जाके लाजमी देखना है। This information can be used to assess the quality of butter and to ensure that it meets regulatory standards. अब Butter Analysis के बाद जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास आती है उस इन्फॉर्मेशन को हम लोग यूज़ करते हैं इस चीज़ को डिटरमाइन करने के लिए कि हमारे बटर की क्वालिटी कैसी है। उसके अलावा हम ये देखते हैं कि क्या बटर हमारे क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के ऊपर पूरा उतरता है या नहीं उतरता। नेक्स्ट आ जाती है हमारे पास Composition of Butter। बटर के मेन कंपोनेंट्स कौन-कौन से हैं? Butter फैट, मॉइस्चर, साल्ट और मिल्क सॉलिड्स। जो बटर फैट होता है ये बटर में 80 से 82% प्रेजेंट होता है। जो मॉइस्चर है ये 16 से 18% प्रेजेंट होता है और 1 से 2% हमारे बटर में साल्ट होते हैं और 1% मिल्क सॉलिड्स पाए जाते हैं। ये मेन कंपोनेंट्स हैं हमारे बटर के। तो अब हम लोग देखते हैं कि हमारे बटर की कंपोजिशन के ऊपर कौन-कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं। सबसे पहले आ जाता है the type of milk used. जिस मिल्क से हम लोग बटर बनाते हैं उस मिल्क की जो टाइप है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगी हमारे बटर की प्रॉपर्टीज़ के ऊपर। Butter made from whole milk will have larger fat content than butter made from skim milk. Students, whole milk और स्किम मिल्क का डिफरेंस भी मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था।
अब जो होल मिल्क से हम लोग बटर बनाएंगे उसमें फ़ैट ज़्यादा होंगे और जो हम लोग स्किम मिल्क से बनाएंगे उनमें फ़ैट नहीं होते। नेक्स्ट आता है द ब्रीड ऑफ काउ, कि हमारी जो काउ है उसकी ब्रीड कौन सी है, वो कौन सी नस्ल की हमारे पास गाय है जिसके दूध का हम लोग बटर बना रहे हैं। तो डिफरेंट मिल्क की टाइप डिफरेंट तरह का बटर प्रोड्यूस करती है। नेक्स्ट पॉइंट्स हमारे पास आते हैं द डाइट ऑफ काउ। अब जो बटर की प्रॉपर्टीज़ हैं या कंपोजिशन है ये हमारी काउ की डाइट के ऊपर भी डिपेंड करता है। The fat content of butter can also vary depending on the diet of the cow. उससे नेक्स्ट आता है the churning process. Students, churning process कौन सा होता है? ये वो वाला प्रोसेस है जिसके ज़रिए से हम लोग अपने दूध में से जो है बटर बनाते हैं। अब हम क्या करते हैं, अपने दूध के अंदर एक मशीन डालते हैं, जो मशीन उसको स्पिन करती है उससे बटर निकलता है, आपको पता होगा। तो उस प्रोसेस को हम लोग चर्निंग प्रोसेस कहते हैं। The churning process can affect the distribution of fat and water in the butter. अब हमारे चर्निंग प्रोसेस हम लोग मशीन के ज़रिए से कर रहे हैं, हम लोग हाथ से कर रहे हैं, ये हमारी डिफरेंट मशीन्स के डिफरेंट क्वालिटीज़ के ऊपर डिपेंड करता है हमारे बटर की कंपोजिशन का कंटेंट। फिर हमारे पास आता है last point the storage condition, कि हम लोगों ने अपने बटर को किस कंडीशन में स्टोर किया हुआ है, तो ये भी डिपेंड करता है हमारे बटर की कंपोजिशन के ऊपर। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं फ़ैट कंटेंट टेस्ट की तरफ। स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग सिर्फ एक ही टेस्ट डिस्कस करने वाले हैं बटर एनालिसिस की तरफ। इसके अंदर आप लोग जो हम लोग ने Milk Analysis में टेस्ट पढ़ा था गर्बर मेथड टेस्ट, आप वो वाला भी लिख सकते हैं, वो भी फ़ैट के लिए यूज़ होता है, वो बटर और मिल्क दोनों के लिए एक ही प्रोसेस होता है उस मेथड का। लेकिन मैंने आपको बहुत ईजीएस्ट मेथड बताया है यहाँ पे अपने बटर के अंदर से फ़ैट के कंटेंट्स का टेस्ट करने के लिए। अब फ़ैट होता क्या है, पहले हम इस चीज़ को पढ़ लेते हैं। Fat is the percentage of butter fat in the butter. हमारे बटर के अंदर बटर फैट की कितनी परसेंटेज है, इसको हम लोग बटर का फ़ैट कहते हैं। The fat content of butter is important and it affects the flavour, texture and nutritional value of butter. हमारे बटर की न्यूट्रिशनल वैल्यू, उसके फ्लेवर, टेक्सचर, हर चीज़ को उसका फ़ैट कंटेंट जो है वो अफेक्ट करता है। अब ऐसा बटर जिसमें हाई फ़ैट कंटेंट होगा will be richer and creamier than butter with low fat content. अब वो बटर जिसका फ़ैट कंटेंट ज़्यादा होगा वो ज़्यादा क्रीमी होगा, ज़्यादा डिलीशियस होगा, जबकि वो बटर जिसका फ़ैट कंटेंट कम होगा वो इतना यमी नहीं होगा, वो ज़्यादा डिलीशियस नहीं होगा, उसमें क्रीम भी कम होगी। तो फ़ैट कंटेंट की टेस्ट के लिए हम लोग जो सा मेथड यूज़ करने वाले हैं वो है Soxhlet extraction method. The fat content of butter can be determined using a variety of methods, but the most common method is Soxhlet extraction method. तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जो सा मेथड डिस्कस कर रहे हैं अपने बटर के अंदर से फ़ैट कंटेंट को डिटरमाइन करने के लिए, वो है Soxhlet extraction method. This method is relatively simple and in inexpensive and it is accurate for most butter samples. अब ये मेथड बहुत सिंपल है, बहुत इनएक्सपेंसिव है, चीप है और इसको बहुत ज़्यादा यूज़ भी किया जाता है।
इनको पढ़ते हैं हम लोग कि सॉक्सलेट एक्सट्रैक्शन मेथड के कौन कौन से स्टेप्स हैं। सबसे पहले आता है कि हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, weigh a known mass of butter typically five grams. हम लोग एक बटर का मैस उसको वेट करेंगे। फॉर एग्जांपल हम लोगों ने फाइव फाइव ग्राम सैंपल ले लिया बटर का, उसको हम लोग प्लेस कर देंगे सॉक्सलेट एक्सट्रैक्टर के अंदर। फिर हम लोग उसको सॉक्सलेट एक्सट्रैक्टर के अंदर प्लेस कर देंगे अपने सैंपल को। फिर हम लोग उसमें ऐड करेंगे स्टेप थ्री में एक सॉल्वेंट टू द एक्सट्रैक्टर, जैसे कि पेट्रोलियम ईथर या फिर हेक्सेन। पेट्रोलियम ईथर या हेक्सेन जैसा हम लोग सॉल्वेंट ऐड करेंगे। फिर हम लोग इसको हीट करेंगे सॉल्वेंट को, allow it to circulate through the extractor, और हम लोग इसको अलाउ करेंगे कि हीट होने के बाद ये जो सारा हमारा सैंपल और जो सॉल्वेंट है वो हमारे एक्सट्रैक्टर के अंदर सर्कुलेट करे। अब जो फैट इन बटर है वो डिसॉल्व हो जाएगा सॉल्वेंट के अंदर और बटर से सेपरेट हो जाएगा। स्टूडेंट्स यहाँ पे अगर आप डायग्राम देखें, हमारे पास ये सॉक्सलेट एक्सट्रैक्टर है, जो से आपको इजी लगती है आप वो बना सकते हैं। इसमें हम लोगों ने अपना सैंपल रखा, बटर का सैंपल, ऊपर से हम लोगों ने इसके अंदर फिर एक सॉल्वेंट ऐड किया, उसके बाद हम लोगों ने इसके नीचे हीटर लगा के इसको हीट अप किया। हीट अप करने के बाद हमने इसको अलाउ किया कि जो हमारा बटर है वो इसके अंदर रिवॉल्व करे या जो भी हमारा सैंपल है। उससे क्या होगा कि हमारे बटर के सैंपल में जो सा फैट प्रेजेंट है वो फैट हमारे सॉल्वेंट के साथ मिक्स होकर नीचे आ जाएगा। फिर नेक्स्ट हम लोग क्या करते हैं, after a period of time the solvent will become saturated with fat. थोड़े टाइम के बाद क्या होगा कि हमारे सॉल्वेंट सैचुरेट हो जाएगा फैट के अंदर, मतलब मैक्सिमम अमाउंट ऑफ फैट जो है वो हमारे सॉल्वेंट में आ जाएगी। हम लोग अपने सॉल्वेंट को कलेक्ट करेंगे और उसको इवेपोरेट करा देंगे और उसके बाद जो फैट नीचे बचेगा उसको हम लोग वेट कर लेंगे। इस तरह हम लोगों ने क्या किया, अपने बटर में से फैट की एनालिसिस कर ली using Soxhlet extraction method. Calculate the fat content by dividing the weight of the fat by original weight of the butter and multiplying by hundred. Fat content की कैलकुलेशन हम लोग किस तरह से करेंगे, जो हमारे बटर का ओरिजिनल वेट था और जो हमारा वेट आया फैट का उसको हम लोग डिवाइड करेंगे और उसके बाद हम लोग उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि हमारे बटर के अंदर कितनी परसेंटेज फैट की प्रेजेंट थी। हमारे पास क्या रिजल्ट्स आए हैं इनको हम लोग देखते हैं। फॉर एग्जांपल अगर ओरिजिनल वेट जो बटर का था वो फाइव ग्राम्स था और जो हमारे पास फैट आई है वो टू ग्राम्स आई है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग टू को डिवाइड कर देंगे फाइव से, उसके बाद इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जो हमारे पास फैट कंटेंट था उस बटर के अंदर वो फोर्टी परसेंट था। तो स्टूडेंट्स बहुत सिंपल बहुत इजी सा मैंने आपको एक प्रोसेस बताया बटर की एनालिसिस के लिए, जिसके ज़रिए से हम लोग बटर में जो फैट है उसकी एनालिसिस कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स एक और बात, फैट के एनालिसिस के लिए हम लोग और भी मेथड्स यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि हम लोगों ने पिछली वीडियो में पढ़ा था गर्बर मेथड या फिर मॉजनियर मेथड एक और बताया गया है। लेकिन जो जो सॉक्सलेट एक्सट्रैक्शन मेथड है ये चीप है और ज़्यादातर यूज़ होता है, और ये टाइम कंज्यूमिंग भी नहीं होता। तो स्टूडेंट्स शॉर्ट सी वीडियो थी, यहाँ पे हमारी वीडियो ख़त्म हुई है। आपको वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। इंशाल्लाह अगली वीडियो के अंदर हम लोग वीट फ्लोर के एनालिसिस के ऊपर वीडियो पढ़ने वाले हैं। और स्टूडेंट्स जिन्होंने अब तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया इसको लाजमी Subscribe कर दे और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपके पास आती रहें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और मुझे Instagram और Facebook पेज के ऊपर लाजमी फॉलो कर लें, क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स के बाद मैं आपके लिए एमसीक्यू सीरीज़ ला रही हूँ जो कि आपको मिलेंगे मेरे Facebook पेज या Instagram अकाउंट के ऊपर। वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगी और इस बात को अपने फ्रेंड्स के साथ लाजमी शेयर करें। अल्लाह हाफिज़, बहुत जल्द मिलते हैं हम लोग वीट फ्लोर की वीडियो के अंदर।